हेलो माय यूट्यूब फैमिली, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कली वाले लहंगे में जेब किस तरीके से लगाते हैं, मतलब पॉकेट किस तरीके से लगाते हैं। तो वो आज इस वीडियो में पूरा डिटेल से बताऊंगी, तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा ज़रूर देख लेना। तो सबसे पहले आपको इस तरीके से कलियों की कटिंग करनी है और वैसे तो हमारे चैनल पर बहुत सारी वीडियो अपलोड है, तो आप एक बार ज़रूर चेकआउट कर लीजिए। तो इस तरीके से हम कलियों की कटिंग करते हैं और अब हम कटिंग करेंगे जो है जेब, जो पॉकेट आप बोलते हो, तो पॉकेट की कटिंग करना मैं आपको बता देती हूँ। पॉकेट जो होता है वो आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं, छोटा या बड़ा आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। वैसे तो मोबाइल की साइज़ का ही पॉकेट बनाएंगे। तो यहाँ पर मैं कुछ नाप लेकर के नहीं बता रही हूँ क्योंकि कपड़ा जो होता है वो कम होता है, तो इसके लिए आपके पास जितना कपड़ा अवेलेबल है या आप कोई दूसरा कपड़ा यूज़ करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं। तो इस कपड़े से हम जो है मगजी भी बनाएंगे और जेब भी बनाएंगे। तो यहाँ पर देखिए मैं बारह इंच का जो है कपड़ा ले रही हूँ, जिसकी लंबाई बारह इंच है, ठीक है। इस तरीके से आपको कपड़ा ले लेना है और इसका हम जेब बनाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, मशीन पर चलते हैं और इस कपड़े की हमें बनानी है मगजी। तो इसे बहुत सारे जॉइन करने पड़ेंगे, उसके बाद ही हमारी मगजी जो है वो बनकर तैयार होगी। क्योंकि ये जो डिज़ाइन है वो स्ट्रेट थी, इसके लिए मुझे इस तरीके से कट करना पड़ा। तो हमें क्या करना है, पहले हमें दो कलियाँ ले लेनी है। एक कली स्ट्रेट होती है और एक कली जो है वो तिरछी होती है। तो स्ट्रेट के पास जो है वो तिरछी कली जुड़ती है, ये आपको पता ही है। तो हम जेब जो है वो स्ट्रेट कली के ऊपर बनाएंगे, ठीक है। तो ये देखिए इस तरीके से हम यहाँ पर रखेंगे और जेब बनाएंगे। तो सबसे पहले हम जेब की कटिंग कर लेते हैं। आप अपने अकॉर्डिंग कटिंग कर सकते हैं, इसमें कोई नाप या मेजरमेंट नहीं है। छोटी साइज़ बड़ी साइज़ आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो मैं इसे इस तरीके से कट कर लेती हूँ ताकि ये कली पर बराबर रहें। ओके, तो सबसे पहले आपको ये जेब का जो ये नाप होता है अपना हाथ का नाप लेकर के कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं पाँच इंच का गैप छोड़ रही हूँ इस तरीके से, और उसके बाद हम आधा इंच इस तरीके से एक बॉक्स बना लेंगे। देखिए आप इस तरीके से आपको स्ट्रेट लाइन कर लेनी है, ये आधा इंच आपको अंदर की साइड करना है, ठीक है। उसके बाद हम कोई भी शेप में जेब की कटिंग कर लेते हैं। इसका कोई नाप नहीं है, आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं, स्क्वायर या फिर राउंड शेप आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो मैं ये वाला शेप बना रही हूँ, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, स्ट्रेट कली के ऊपर हमें जेब बनाना है। इस बात का आपको ध्यान रखना है, इसे तिरछी कली पर जेब को नहीं बनाना है। स्ट्रेट कली जो होती है ना उस पर हम जो है जेब बनाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हाफ इंच का स्टिच करके फिर एक लॉन्ग स्टिच करेंगे, फिर हम उसे टर्न करेंगे, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। इस तरीके से करने के बाद आपको कट करना है, मतलब कट लगाना है, पूरा कट नहीं करना है, स्टिचिंग कट नहीं होनी चाहिए। नॉर्मली आपको कट करना है और इस तरीके से आपको फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद आप यहाँ पर स्टिच कर लेंगे तो ये जो है कपड़ा दब जाएगा। तो ये देखिए इस तरीके से आपको पहले स्टिच कर लेनी है। स्टिच करने से थोड़ा फिनिशिंग आएगा और जो कपड़ा है वो थोड़ा दब जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने स्टिच कर लिया है और मैं अब कपड़े को पीछे की साइड कर लेती हूँ।
और अब हम इसके ऊपर जो है दूसरा कपड़ा लगाएँगे, जो सेम साइज़ सेम शेप का था, वो कपड़ा हम इसके ऊपर रखेंगे और स्टिच करेंगे। तो बहुत ही आसान है जेब लगाना, लहंगे के ऊपर बहुत ज़्यादा ट्रेंड चल रहा है क्योंकि हमारे पास होता है मोबाइल और रखने के लिए जगह नहीं होती है तो कलियों में जेब बना देते हैं तो किसी को पता भी नहीं चलता है और हम अपना मोबाइल ईजी वे में रख सकते हैं। तो ये देखिए, यहाँ पर आपको इस तरीके से स्टिच कर लेना है। मैंने पूरी कोशिश की है आपको समझाने की, फिर भी अगर आपको समझ में नहीं आया हो तो कमेंट कर लीजिए, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर करूँगी। तो देखिए, इस तरीके से आपको जेब को बना लेना है, उसके बाद आपको स्टिच करना है। और जेब की साइज़ आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, इसके लिए मैंने इसका मेजरमेंट आपको नहीं बताया है। तो देखिए, ये हमारा जेब बन गया है, अटैच भी हो गया है। तो इस तरीके से और रखना है। अब हमें क्या करना है, इसके ऊपर आड़ी कली रखनी है, क्योंकि स्ट्रेट के पास आड़ी कली जो है वो ही स्टिच होगी, ये आपको पता है, ठीक है। तो ये देखिए, आड़ी कली हमें यहाँ रखनी है और स्टार्टिंग से सिलाई करते हुए आपको स्टिच स्ट्रेट सिलाई करनी है। और आप यहाँ मतलब फील कर सकते हैं कि हमारा जेब जो है उसका ओपनिंग कहाँ तक है, उसके पास पास आप करेंगे तो आपको मतलब बहुत ही फिनिशिंग के साथ जो है वो हमारा जेब बन करके तैयार होगा। तो इस तरीके से आप सारी कलियों को सिल लीजिए। जेब की राइट साइड में चार कलियाँ और जेब की लेफ़्ट साइड में चार कलियों को हमें जोड़ना है। इससे क्या होगा कि हमारा जो जेब है वो साइड में बहुत ईजी तरीके से आएगा और अच्छा लुक भी आएगा। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है, चार कली राइट साइड, चार कली लेफ़्ट साइड रख करके उसके बाद वो नाड़े वाला जो नेफा है वो लगाना है। तो ये हमारा जेब बन करके तैयार हो गया है। तो कैसा लगा ये वीडियो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। अगर आप चैनल में नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो ये अब जो भी हमारे पास कलियाँ बची है वो कलियाँ हम यहाँ पर इस तरीके से जोड़ लेंगे। बस एक बात का ध्यान रखना है, राइट साइड जेब की राइट साइड चार कली और जेब की लेफ़्ट साइड चार कली आपको जोड़नी है। इस बात को आपका आपको ध्यान रखना है। तो हमारा जो है जेब बन करके तैयार हो गया है। मिलते हैं ऐसी वीडियो के साथ। Thank you so much. Please like and subscribe करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए।